प्रिटेन के सेंट होस पत्थर जो कि इस तरह से खड़े हुए है अले तुम्हें इन पत्थरों के बारे में नहीं मालूम यह है ब्रिटेन के सेंट होस पत्थर जो कि आज भी वेग्यानिकों के लिए एक पहली बने हुए है कि यह आखिर इस तरह क्यों खड़े है मुझे से तुम्हारी बात पर बिल्कुल भी अखी नहीं है कि ऐसा कैसे हो सकता है अरे रोबो तुमा आ गए अब तुम ही बताओ कि आखिर यह है क्या तुमारी इस पहसवाजी के चक्कर मेरा बहुत जादा दिमाग खड़ा हुए किसे चक्कु चल जाएंगा तुमारी इनी बात भी हो है जैसे है गाईज वेलकम टू न्यू वीडियो ऑफ मिस्टी टॉक्स आज की इस वीडियो में मैं बिल्कुली कुछ अलग करने जा रहा हूँ उमीद करता हूँ कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आएगी जैसा की शुरोती इंट्रो से आपको ये पता चली गया होगा कि आज की वीडियो होने जा रही है brands के stone hedge पत्थरों के बारे में तो guys आज के science ने बले ही कितनी भी तरक्की क्यों न कर ली हो लेकिन science के सामेने हमेशा कोई नकोई पंगा पड़ा ही रहता है तो उसी लिस्ट में एक पंगे का नाम है स्टोन हेंच पत्थर ऐसा माना जाता है कि ये एंशन टाइम का एक इसमारक है और कई आर्कलोजिस्ट ये दावा करते हैं कि ये उस समय की वैदशाला यानि की मेडिकल रूम रहा होगा इसकी फॉर्मेशन इतनी ज़्यादा कॉंप्लेक्स है कि आप इसे उस समय का कम्प्यूटर कह सकते हो ये पत्थर साउथ इंगलेंड के सेली सबरी मैदानों में स्थेत है ये पत्थर लगबग 13 फीट उचे है और ऐसा माना जाता है कि ये लगबग 4000 साल पुराने है इंशन्ट साउथ के अकॉर्डिंग ये पत्थर इसा के जन्म से भी 2750 साल पुराने है और इनको बनवाया था बिटेन के ड्रीट्स पुजारियों पुजारी? मंदिन है क्या? लेकिन नहीं आज का साइन्स इससे बिल्कुल भी एग्री नहीं है आज का साइन्स कहता है कि ये पत्थर ट्रीट्स पुजारियों के टाइम से भी 1000 साल और पुराने है और पुरातत्त शास्त्री तो इसी बात के पीछे पड़े हुए है कि कुछ बोलते हैं किसी रोमन्स ने बनवाया था तो वहीं कुछ बोलते हैं टीसे मिस्ट्रियों ने बनवाया है खेल जो भी हो आज इनकी हिस्ट्री को तीन पार्ट्स में बाट दिया गया है जिसका पहला पार्ट है ईसा के जन्म से 2750 साल पुराना माना जाता है कि इसी समय में स्टोन हेंच के 56 रहसमाई औबरे छेद का निर्मार हुआ था और दूसरे पार्ट में 83 नीले पत्थरों को मिला कर बना बाहरवाला सरकिल जो कि ईसा से 2000 साल पहले का माना जाता है और तीसरे पार्ट में माना जाता है कि स्टोन हेंज के 70 सबसे बड़े बलुवा पत्थर सबसे एंड में वहाँ पर लगाए गए जिसमें हर एक का वजन लगभग 4 टर है सो गाइज एक बात तो माननी ही पड़ेगी कि स्टोन हेंज अपने आप में ही एक अजूबा है क्योंकि आज से लगभग 6000 साल पहले कुछ भी नहीं था आज की तरह मशीने नहीं थी, मैट्स हो जोमेट्री की नौलिज नहीं थी फिर भी इनकी फॉर्मेशन आज की जोमेट्री को टक कर देती है और अगर हम एलियन विसर्चर्स की माने तो वो तो कहते हैं कि इसको बनाने में एलियन से इंसान की मदद भी है और इस जगा का लाँ शाल कर दो लिए टुट हो दो ले खो ले ले लेगारा है